हाय दोस्तों, Thinker's adda में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे चित्तौड़ के मौर्यों के बारे में, उनके इतिहास के बारे में। तो दोस्तों बा, हमारी बात स्टार्ट होने से पहले सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फिर हम आगे आप आपसे अब बताने चाह रहे हैं चित्तौड़ के मौर्य के बारे में। तो मौर्य वंश के किस राजा ने चित्तौड़ क्षेत्र के आसपास के प्रदेश पर अधिकार कर अपना राज्य स्थापित किया था, इसका कहीं भी कोई वर्णन तथा प्रमाण अभी तक उपलब्ध नहीं है। चित्तौड़ का दुर्ग और चित्तौड़ नगर का निर्माता चित्रांगद मौर्य शासक माना जाता है। इस तथ्य का कुमारपाल संग्रह में उल्लेख मिलता है। इस वंश को सूर्यवंशी लिखा गया है। राजरूपक में चित्रांगद मौर्य को चित्तौड़ दुर्ग का निर्माता बताया गया है। चित्रकूट प्रबंध में भी उपयुक्त तथ्य ही स्वीकार किया गया है। मेवाड़ में भी यही मान्यता प्रचलित है कि चित्तौड़ का दुर्ग और चित्रांग तालाब चित्रांगद मौर्य ने बनवाया था। चित्रांग तालाब अधावित स्थिति है और इसी नाम से जाना जाता है। महाराणा कुंभा की कुंभ लगड़ प्रस्तुति में चित्रांग तालाब का वर्णन है। चित्रांग चित्तौड़ के मौर्य शासकों के समय के जैन ग्रंथों के उल्लेखानुसार कन्नौज के शासक संभलिस ने चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। मौर्य के संभलिस से संभलिस से घमासान युद्ध लड़ा पर अंत में पराजित हो, होने का जौहर किया। राजा संभलिस मौर्य राजा के युद्ध में जीवित बचे पुत्र को चित्तौड़ का राजा चित्तौड़ का राज प्रदान कर चित्तौड़ से कन्नौज लौट गया था। चित्तौड़ के उपयुक्त मौर्यवंशियों शासकों के क्रम में राजा मान मौर्य के विश्व संगत 770 ईसी 713 का लेख प्राप्त हुआ। यह लेख राजा मान द्वारा चित्तौड़ पर निर्मित मानसरोवर तालाब से संबंधित है। उक्त लेख कर्नल जेम्स जेम्स टॉड ने खोजा था, जिसे वह अपने साथ इंग्लैंड ले गया, इसलिए वह लेख अब उपलब्ध नहीं है, परंतु इसका विवरण टॉड ने दिया है। उसमें उसने मौर्य वंश के महेश्वर, भीम, भोज और मान चार शासकों का संकेत दिया है, परंतु उस लेख से यह स्पष्ट संकेत नहीं मिलता कि महेश्वर और चित्रांग के मध्य कितने और मौर्य राजा हुए। प्राप्त शिलालेख में महेश्वर को शत्रुओं का विनाशकर्ता लिखा है। उसने अवंती तक के भूभाग पर आधिपत्य जमा लिया था। उसका पुत्र भीम था। वह भी वीर और युद्ध कला में निपुण था। भीम के पुत्र भोज ने शत्रु के हाथ शत्रु के हाथी का तलवार शत्रु के हाथी को तलवार के एक ही प्रहार प्रहार से शिरोच्छेद कर दिया था। सोमानी के अनुसार भीम को इंद्रगत के राजा इंद्रगत के राठौर राजा नन के हा, हाथों पराजित होना पड़ा था। फलतः मौर्यों के हाथों से मालवा निकल गया। इन मौर्य शासकों और नागदा के गुहलतों के संबंध अमैत्रीपूर्ण थे। नागदा के शासक अपराजित के सेनापति महाराज वराह सिंह ने मौर्यों पर आक्रमण किया था। भोज के पुत्र मान का एक लेख टॉड को मिला था और एक अन्य लेख सात सौ तेरह ईस्वी का शंकर घटा में मिला था, मिला है। उसमें मान द्वारा तालाब और उत्तुंग महलों के निर्माण का वर्णन है। मान शक्तिशाली राजा था। उसके समकालीन चित्तौड़ निवासी हरिभद्र सूरी ने राजा मान द्वारा वसंतपुर के राजा गुणसेन पर आक्रमण करने का उल्लेख किया है। डॉक्टर दशरथ शर्मा के मत के मत से मौर्य और राष्ट्रकूट में मैत्री थी। वे एक पक्ष में थे। उनका मानना है कि संभवतः चित्तौड़ के मौर्य शासक धर धरनिवा की सभा में माघ कवि के वंशज हर मेलवा ने एक ग्रंथ की रचना की थी। डॉक्टर शर्मा इसका समय विश्व संवत आठ सौ अठासी यानी कि 831 ईस्वी मानते हैं, जबकि सोमानी लिखते हैं कि इसकी निश्चित तिथि निर, इसकी निश्चित तिथि निर्धारित करने में कठिनाई होती है। इस पर विचार करने पर ऐसा प्रतीत होता है कि गुहलतों और प्रतिहारों में मैत्री थी। प्रतिहारों और मौर्यों में द्वेषवाद थी या मंडोर के शासक बाउक प्रतिहार के जोधपुर वाले लेख से ज्ञात होता है। दक्षिण के राष्ट्रकूट प्रतिहारों के विरुद्ध थे।
रा, राष्ट्रकूट गोविंद देव तृतीय ने आठ सौ सौ आठ सौ छः ईस्वी में चढ़ाई की थी और वत्सराज प्रतिहार को हराया था। उसी चढ़ाई में उसने चित्तौड़ पर भी अधिकार कर लिया था। मौर्यों ने इस आक्रमण में राष्ट्रकूटों का साथ दिया था और अंत में गोविंद देव ने चित्तौड़ गहलोतों से छीन कर वापस मौर्यों को दिया था, जिस पर कुछ समय तक उनका अधिकार रहा। तदंतर प्रतिहारों ने पुनः चित्तौड़ विजय करके गुहलोतों को लौटा दिया। तब फिर मौर्य उड़ीसा में चले गए। धरनी प्रवाह धरनीवा के वंशज राजा रंक उदय प्रभा ने अपने लेख में चित्तौड़ से उड़ीसा में आगमन का लिखा है। तो दोस्तों, ये जानकारी थी चित्तौड़ के मौर्यों के बारे में।